जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel study Apne Liye पे। आज हम लोग 9 सितंबर का शिफ्ट नंबर 2 एग्ज़ाम रहेगा SSC CGL, ठीक है, इसका हम लोग एनालिसिस देखेंगे, ठीक है। तो जीके और जीएस का देखेंगे और करंट अफेयर जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो हम लोग देखेंगे। अगर हम आपने पहला शिफ्ट का नहीं देखा तो आप लोग वो भी देख लीजिए। तो हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। यानी पहला क्वेश्चन जो पूछा जा रहा था आपके एग्जाम में, पूछा जा रहा था कि गगन नारायण, ठीक है, नरंग है, ठीक है, गगन नारंग ने जीता है ब्रॉन्ज, ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है, ओलंपिक में। तो वही पूछा गया था कि गगन नारंग जो है ओलंपिक में कौन सा मेडल जीते थे, तो ये कौन सा मेडल जीते थे, ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था, जो कि इंडियन, इंडियन शूटर है। अगला क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, लीडर का नाम पूछा था, ठीक है, टी वन मिनट, चिटागोंग आर्मरी जो था, ठीक है, चिटागोंग आर्मरी जो था उसमें जो रेड हुआ था, चिटागोंग आर्मरी रेड, वो 1930 में हुआ था, ठीक है, कब हुआ था, 1930 में। पर आपसे ये नहीं पूछा गया था, इसमें पूछा था इनके लीडर कौन थे, लीडर कौन थे, ठीक है, ये आपसे एग्जाम में पूछा गया था। तो इनके लीडर का नाम था आपका सूर्य सेन, सूर्य सेन ये लीडर का नाम था। पूछा गया था कौन से लीडर है चित चिट्टागोंग आर्मरी रेड में, जो कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल 1930 में हुआ था, तो सूर्य सेन थे। अगला क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में जो पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर 3 हम देखेंगे कि कौन सा प्लेस है, प्लेस का जगह मानी एक ऐसा प्लेस का नाम बताइए, ठीक है, डैश प्लेस did Alauddin Khilji, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी जो है इन्वेट किए थे, यानी आक्रमण किए थे साउथ इंडिया में, तो कौन से जगह से वो किए थे, तो उस प्लेस का नाम पूछा था, उस प्लेस का नाम था देवागिरी, ठीक है, देवागिरी उस प्लेस का नाम था, ये आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर में बात करें कि अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा था कि आर्टिकल 257 से रिलेटेड पूछा था। आर्टिकल 257 ये डील्स करता है, ये क्या चीज़ में डील्स करता है, तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था। तो बेसिकली ये डील करता है relation, relation between union as state, ठीक है, यूनियन और स्टेट का जो रिलेशन है उस पर ये आर्टिकल डील करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग आएंगे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव पे दे बात करते हैं। गोविंद जी नृत्यालय, ठीक है, यही डांस का है, गोविंद जी नृत्यालय, इसको मतलब फाउंडर कौन थे, इनके फाउंडर का नाम पूछा था, ठीक है, इनके फाउंडर का नाम पूछा था आपके एग्जाम में, तो वो कौन थे? तो बेसिकली बात कर सकते हैं कि इंडियन डांसर ही थे, Indian dancer, Indian dancer as choreographer, Indian dancer और कोरियोग्राफर कौन? पंडित बिरजू महाराज, पंडित बिरजू महाराज, यही मतलब इनके फाउंडर थे। तो वही आपसे एग्जाम में पूछा गया था गोविंद जी नृत्यालय के फाउंडर कौन थे, तो पंडित बिरजू महाराज, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं अब, question number six. Question number six पूछा था कि एन एन ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम, जिसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कॉल्ड द सब सब ट्रॉपिकल, ठीक है, एक अर्ली जेट स्ट्रीम है जिसको हम लोग sub tropical early jet stream बोलते हैं, तो ये बहता कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है, ब्लोज ओवर पेनिनसुला, ठीक है, पेनिनसुलर इंडिया, ठीक है, ये पेनिनसुलर इंडिया में बहता है। कब बहता है? During the summer month, summer month, ठीक है, समर मंथ में बहता है एट अबाउट, ठीक है, कितना डिग्री में बहता है, तो ये लगभग 14 डिग्री नॉर्थ में ये बहता है। तो ये आपसे पूछा गया था आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन।
चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन बात करते हैं। अगला क्वेश्चन जो था क्वेश्चन नंबर सात हम लोग लिखेंगे कि I U P A C name, ठीक है, I U P A C name पूछा था किसका, ऑफ the, ठीक है, I U P A C name पूछा था टर्शरी बुटाइल अल्कोहल का। तो ये क्या होता है, तो इसका होता है दो मिथाइल, ठीक है, दो मिथाइल और एक प्रोपेन, एक प्रोपेनॉल रहता है और दो मिथाइल रहता है, ठीक है। तो ये I I U P A C name था। अगला क्वेश्चन की मैं बात करूं, जॉन्डिस कौन सा बॉडी पार्ट में अफेक्ट करता है, ठीक है, जॉन्डिस अफेक्ट बॉडी पार्ट, और कौन सा बॉडी पार्ट पे अफेक्ट अफेक्ट करता है, लीवर पे। किसमें अफेक्ट करता है, लीवर पे। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन हम लोग आएंगे क्वेश्चन नंबर नाइन के बात करें, डब्ल्यू पी एल, डब्ल्यू पी एल का मतलब क्या होता है, वुमेन प्रीमियम लीग, ठीक है, वुमेन वुमेन प्रीमियर लीग, ये जो 2023 में जो डब्ल्यू पी एल हुआ था, ठीक है, तो ये हुआ कहाँ था, यही आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था। तो ये बेसिकली मैं बात करूँ तो 4 मार्च को हुआ था, 4 मार्च 2023 में हुआ था। और कहाँ पे हुआ था, तो at D Y Patil Patel stadium, ठीक है, डी वाई पटेल स्टेडियम में ये मैच हुआ था, ठीक है। और ये है कहाँ पे, मुंबई में। कहाँ है, मुंबई में। तो ये होगा इसका करेक्ट आंसर। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेंसस से आया था, ये कौन सा क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर में नाइन देखा था, ये क्वेश्चन नंबर टेन। एक क्वेश्चन सेंसस से था, ठीक है, सेंसस 2011 से आपसे क्वेश्चन पूछा था, जो फीमेल लेबर है, ठीक है, फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन Female labour force participation rate जो था इंडिया में, इन इंडिया वॉज 25.51%, ठीक है, तो ये आपसे पूछा था। और मैं आगे बात करूं, यही पूछा था फीमेल पार्टिसिपेंट रेट कितना था, 25.51% था, और, और ये 25.63% था, ठीक है, इन सेंसस 2001 में, ठीक है, जो कि ये 2011 में स्लाइटली कम हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर मैं 12 बात करूं, एक स्टेटमेंट पूछा था ग्रीन रेवोल्यूशन से रिलेटेड। ग्रीन रेवोल्यूशन से रिलेटेड एक स्टेटमेंट पूछा था। बाकी आप लोग ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में पता हो कि एक इम्पॉर्टेंट रेवोल्यूशन है जो कि इंडिया में स्टार्ट हुआ था। स्टार्ट हुआ था कब? 1960 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और कुछ फैक्ट की मैं बात करूँ तो फादर, अगर मैं बात करूँ फादर, ठीक है, अगर मैं फादर बात करूँ ग्रीन रेवोल्यूशन के कौन है, एम एस स्वामीनाथन है, स्वामीनाथन जी है। तो और बाकी इनको अभी भारत रत्न भी मिला है, तो ये सब आप थोड़ा इंपॉर्टेंट है, एक बार आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर मैं 13 बात करूँ, तेरहवा क्वेश्चन है आपका, आर्टिकल 360 से पूछा था ये किससे रिलेटेड है, ठीक है, ये क्या रिलेट करता है, तो ये बेसिकली फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में बताता है। फाइनेंशियल इमरजेंसी, फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में ये आर्टिकल बेसिकली बताता है। एक क्वेश्चन और है, गगन नारंग, अच्छा ये क्वेश्चन तो हो गया ना, गगन नारंग ने ओलंपिक में कौन सा मेडल जीता था, ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमने कर लिया था। एंड तो इसी के साथ लगभग इतना क्वेश्चन जो मुझे पता चला मैंने वो करवा दिया आप लोगों को। अगर और भी क्वेश्चंस मिलता है तो वो मैं एक ओवरऑल शिफ्ट में आपको करवा लूँगा। आप मेरा व्हाट्सअप नंबर रख लीजिए, आपको जो भी शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है आप शिफ्ट वाइज मुझे क्वेश्चन भेज दीजिएगा, मैथ्स का, इंग्लिश का, रीजनिंग का जो भी क्वेश्चन है आप मुझे भेज दीजिएगा, उसका मैं एनालिसिस करके आपके चैनल पे डाल दूंगा। तो thank you for watching our video, and video अच्छा लगा तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.